देश में कोरोना वायरस की नई लहर के कारण हाहकार मचा है इसी मामले पर सोमवार को मदरास हाई कोट में सुनवाई होई हाई कोट ने कोरोना की दूसरी लहर के लिए चुनाव आयोग को जिम्मेदार ठहराया है क्योंकि चुनाव आयोग ने कोरोना संकट के बाद भी चुनावी रेलियों को नहीं रोका था मदरास हाई कोट के चीफ जस्तिस एस बेनर जी ने सुनवाई की दौरान कहा कि चुनाव आयोग ही कोरोना की दूसरी वेव का जिम्मेदार है चुनाव आयोग के अधिकारियों पर अगर मर्डर चार्ज लगाया जाए तो गलत नहीं होगा अधालत में जब चुनाव आयोग ने जवाब दिया कि उनकी और से कोविट गाइडलाइन्स का पालन किया गया वोटिंग डे पर नियमों का पालन किया गया था इसकर अधालत नाराज हुई और पूछा कि जब प्रचार हो रहा था तब क्या चुनाव आयोग दूसरे प्लैनेट पर था अधालत ने इसी के साथ चेतावनी दी है कि अगर दो मई कोविट से जड़ी गाइडलाइन्स का पालन नहीं हुआ और उसका ग्लू प्रिंट नहीं तयार किया गया तो वह मत गन्ना पर रोक लगा देंगे अधालत ने सुनवाई के दौरान कहा कि स्वास्त्य का मसला काफी एहम है लेकिन चिंता की बात यह है कि अधालत को यह याद दिलाना पड़ रहा है इस वक्त हालाथ ऐसे हो गए है कि जिन्दा रहने के लिए संगर्ष करना पड़ रहा है दोस्तों आपकी क्या राए हैं इस खबर के बारे में कमेंट सेक्शन में लिखे हमें जरूर बताएं ताथी वीडियो को लाइक करें अपने फेंट और फामली के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद